हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? गुड इवनिंग। मैं Devratn Agrawal आपको स्वागत करता हूं नववर्ष का और मेरी टीम की तरफ से आप सभी लोगों को wish you very happy new year. और मैं उम्मीद करता हूं कि ये साल आपका skill भरा हो, क्योंकि अगर आप skill जितना आप अगर जितना ही सीखेंगे skill से उतना ही आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों हम बात करते हैं इस वीडियो में। इस वीडियो में हमें मेन टॉपिक जो मैं आज लेने वाला हूं वो है कि क्या गलतियां आपको नहीं करनी है अगर आप mobile repairing में आना चाहते हैं। तो अगर आप ये वीडियो देखेंगे पूरा और कुछ मेरे ख्याल से कुछ मिनट का ये वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों ये वीडियो मैंने जो बनाया ये देश के उन स्टूडेंट के लिए है जो सोच रहे हैं कि अभी repairing में आए, या उन भाइयों के लिए जो बिज़नेस को स्विच करके repairing में जाना चाहते हैं, या जो लोग कुछ नहीं कर रहे हैं और सोच रहे हैं कि चलो हम repairing में जाएँ, तो 2024 उनके लिए कैसे होने वाला है, आइए ये बात करते हैं। दोस्तों repairing का फील्ड हमेशा जॉब ओरिएंटेड रहा है, मनी ओरिएंटेड रहा है, वर्क ओरिएंटेड रहा है। जॉब ओरिएंटेड मतलब देखो उन्हीं को जॉब मिलती है जो स्किल वाले होते हैं। पर मैं ये समझता हूँ कि अगर जिनको repairing का काफ़ी अच्छा नॉलेज है, तजुर्बा है, तो वो जॉब किसी की दुकान पे कम ही करते हैं। वो अपनी खुद की शॉप ऑन करना ज़्यादा पसंद करते हैं और अपने खुद के टाइमिंग के हिसाब से काम करते हैं और काफ़ी अच्छा अर्न भी कर लेते हैं। दूसरा अगर मैं बात करूं मनी ओरिएंटेड, तो ये हमेशा रहा है, क्योंकि अगर एक फ़ोन, अगर एक दुकान में अगर से पाँच मोबाइल भी आते हैं तो ये एक काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है कि आप चार्जिंग कनेक्टर से लेके आप C P U, M M C या किसी भी आई सी तक का आप काम कर सकते हो। बस ये, ये देखा जाएगा कि आप कितना स्किल रखते हैं और कितना आप में तजुर्बा है। तो ये सारी चीज़ें लेकर हम बात करेंगे। और तीसरा मैंने आपको बोला कि ये जॉब ओरिएंटेड है, मनी ओरिएंटेड है, और उसके अलावा ये एक फ्यूचर ओरिएंटेड बिज़नेस भी है, क्योंकि अभी के डेट में mobile repairing आप समझ रहे हैं, हर बच्चे, पहले तो हर एक एडल्ट के हाथ में मोबाइल होता था, अभी तो बच्चों बच्चों के हाथ में मोबाइल है। और जिस तरह से ऑनलाइन डिजिटल का ज़माना आ गया है तो mobile repairing का भी काफ़ी यहाँ पर अभी जो फ्यूचर है वो बढ़ गया है। दोस्तों पहले क्या होता था कि एडल्ट्स मोबाइल यूज़ करते थे, पर अब तो बच्चे भी यूज़ कर रहे हैं। ऑनलाइन कोचिंग हो गई या बहुत सारी चीज़ें अब डिजिटली तरीके से यूज़ की जा रही है। और पहले क्या होते थे कि इसे महंगे फ़ोन बिकते थे, पर अभी लोग सस्ते फ़ोन भी ख़रीदना लग गए हैं और मिड मिड रेंज के फ़ोन भी बिक रहे हैं और हर तरीके से रेंज के फ़ोन आ रहे हैं। लोग यूज़ फ़ोन को ज़्यादातर ख़रीद रहे हैं, फिर उन्हीं को रिपेयर भी कराते हैं। तो repairing का एक जो बिज़नेस है काफ़ी ग्रोथ ओरिएंटेड है और इसमें कोई शक नहीं है। बट ये पूरा की पूरा निर्भर करता है आपके स्किल पे। अब सबसे ज़्यादा लोग गलतियाँ कहाँ करते हैं, तो आइए मैं इसी पे बात करता हूँ, क्योंकि वीडियो मैंने सिर्फ गलतियों को पॉइंट ऑफ व्यू करने के लिए बनाया है कि क्या हमें गलती नहीं करनी है 2024 में जिससे हमारा नुकसान हो। और अगर आप ये वीडियो पूरा देखेंगे तो आई होप कि आपको ये फ़ायदा कहीं ना कहीं मिलेगा। सबसे पहला दोस्तों कि जल्दबाजी में गलती नहीं करनी है। अगर आप किसी चीज़ को सीखते हैं तो आपको तुरंत अपने दुकान पे नहीं बैठना है या किसी की शॉप में या किसी की जॉब बिल्कुल नहीं करना है। अगर आप सीख रहे हैं या सीख कर कहीं से आए हैं, कोई भी, देखिए सिर्फ रिपेयरिंग की बात नहीं कर रहे हैं, अगर हम डॉक्टरी भी करते हैं, वकालत भी करते हैं, अगर हम किसी भी बड़ी पढ़ाई को पढ़ें या छोटी पढ़ाई को पढ़ें, कंप्यूटर साइंस करते हैं, तो हमें थोड़ी सी Practice की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और वो Practice दुकानों पर कस्टमर के हैंडसेट पे नहीं होना चाहिए। तो सबसे पहली गलती जो स्टूडेंट करते हैं वो कस्टमर के हैंडसेट पे Practice करते हैं आने के बाद में, और कहीं से भी सीख के आएंगे तो वो उसका भी नाम ख़राब होगा और आपका भी नाम ख़राब होगा। प्लीज़ ऐसा ना करें। तो अगर आप सीख के आते हैं तो अपने आप को कम से कम दो से तीन महीना पहले एक जो डेड मोबाइल हैं या जो आपके घर के खुद के मोबाइल हैं, जो आपके दोस्त यारों के मोबाइल हैं, उन पर Practice करें। Practice का मतलब है अगर हम बात करें आईसी निकालना, लगाना, हैंड स्किल अगर आपका सबसे बेटर रहेगा तो मुझे नहीं लगता आप कस्टमर का सेट भी डेड करेंगे। बस उसके बाद एक बार हैंड स्किल इंप्रूव करनी पड़ती है, फिर उसके बाद स्कीमेटिक लेवल पे और उसके बाद फिर प्रोग्रामिंग लेवल पे भी आप जा सकते हैं और जिसमें आप बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। तो हैंड स्किल पे आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है और स्कीमेटिक लेवल और आपके प्रोग्रामिंग लेवल तीनों का ही नॉलेज आपको होना चाहिए। नहीं तो अभी अगर आप सिर्फ हैंड स्किल पे ध्यान देंगे और छः महीने तीन महीने सिर्फ हैंड स्किल पे काम करेंगे तो छः महीने भी आपके बेकार हैं, क्योंकि उसमें आप बहुत सारे मोबाइल हैं जो सिर्फ एक हो सकता है एक रजिस्टर की वजह से बंद हो जाए, हो सकता है कि कोई कैपेसिटर की वजह से बंद हो जाए जो आप शायद ही बना पाएँ। तो आपको आईसीओ के प्रोटोकॉल, आईसीओ के नियम, ये सब पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ओवरऑल आपको पूरी रिपेयरिंग अच्छी तरीके से आनी चाहिए। तो पहला जो गलती है वो है कि अभी के डेट में जो भी इंस्टीट्यूट से अगर आप निकल रहे हैं तो आप अपने आपको भले इंस्टीट्यूट आपसे कुछ भी कहे कि जाइए आग लगाइए मार्केट में, कुछ भी कहिए, बट आपको अपने आप को खुद को समय देना है और आपको अपने आप को एवेल्यूएट करना है कि मैं अगर एक लोगो रीस्टार्ट का सेट भी लेता हूँ तो क्या मैं वापस को लोगो रीस्टार्ट में, भले ही मैं उसको आगे ना बना पाऊँ, तो क्या मैं वापस को लोगो रीस्टार्ट पर ला पाऊँगा। तो अगर आप खुद में ही वो कॉन्फिडेंस नहीं है तो मुझे लगता है आपको थोड़ा सी Practice ज़्यादा करनी है, क्योंकि दोस्तों अक्सर मैंने देखा है कि दस दस साल छः छः साल काम नहीं करते हैं और एक महीना या दस दिन या बीस दिन की क्लास करने के बाद सीधे उतर जाते हैं हैंडसेट बनाने। तो ये एक बहुत बड़ी गलती है। asiatelecom के स्टूडेंट कभी भी ऐसा नहीं करते हैं। अभी की डेट में हमने नियम बहुत चेंज किए हैं पिछले एक साल डेढ़ साल से, और हमने अपने स्टूडेंट को यही कहा है कि जाने के बाद तीन महीने आपको पहले Practice करनी है और जब आपको ना लगे, जब तक आपको ना लगे कि आपसे काम परफेक्शन में हो रहा है, तब तक आप कस्टमर के साइड मत छुइए। तो ये होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि दोस्तों बेसिकली कहने का मतलब है कि काम को जल्दी करने के चक्कर में काम को बिगाड़ना ये कोई आ, समझदारी की बात नहीं होती है। समझना ये है कि अगर जिस काम में पैसा बहुत ज़्यादा है, जिस काम में इज्जत बहुत ज़्यादा है और जिस काम में बेसिकली ग्रोथ बहुत ज़्यादा है, तो उसमें थोड़ा सा समय भी ज़्यादा लगेगा। अगर ये काम बहुत दस दिन वाला होता या बीस दिन वाला होता तो फिर ये बहुत ही एक सस्ता काम होता, ना आप इतनी कोई फ़ीस जमा करते कहीं जाकर, ना आप इतने महंगे टूल परचेस करते, ना इतना बड़ा सेटअप लगाते, ये सब करते और ना ही आपको कस्टमर कोई इतना पैसा देता। तो कहने का मतलब ये है कि अगर इस काम में वाकई में दम है तो आपको भी अपना दम पूरा देना पड़ेगा। तो जल्दबाजी के चक्कर में बिल्कुल मत रहें, पहली सबसे बड़ी गलती मत करें। दूसरी, अगर जो भी नया स्टूडेंट है जो पढ़ाई कर रहा है या जो काम नहीं करते हैं, जो जाना चाहते हैं, स्विच होना चाहते हैं, तो जो सबसे ज़्यादा तो मैं बोलूँगा मिड रेंज, एक मिडिल क्लास होता है जिनके घर वाले कमा लेते हैं, घर में अच्छी अर्निंग हो जाती है। अपर क्लास तो ठीक है, अपर क्लास में तो क्या होता है कि स्टूडेंट की जेब में भी हज़ारों रुपए भरे होते हैं। मिड क्लास होते हैं कि चलो माँ बाप का पैसा होता है पर कहीं से कर्जा नहीं लाना होता। पर जो लोअर क्लास होता है, मतलब एक ऐसी रेंज जहाँ पर हम कह सकते हैं कि उनके घर की जो हालात होती है वो इतनी सही नहीं होती है कि वो एक बड़ी फ़ीस को अफोर्ड कर पाएँ, तो उसके लिए सो मैं आपसे प्लीज़ गुजारिश करूँगा और कहूँगा भी ये गलती मत करें। asiatelecom तो कभी भी ऐसे स्टूडेंट को इंस्टीट्यूट में कभी भी हम एडमिशन नहीं देते हैं कि जो हमसे कहते हैं कि सर मैं तो कर्जे का पैसा लेके आया हूँ और मुझे कर्जा चुकाना है, सीखने के बाद कर्जा चुकाना है। तो कहने का मतलब अगर आप कर्जे के पैसा लेके आ रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, तो प्लीज़ ऐसा मत करें। देखिए इसमें मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे अनुभव है और ये अनुभव मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एज अ कोचिंग इंस्टीट्यूट में, एज अ कोचिंग इंस्टीट्यूट ओनर मैं तो आपको खुद कहना चाहिए कि भैया नहीं, मेरे पास तो सब तरह के स्टूडेंट आ जाओ। तो एक इंस्टीट्यूट ओनर हमेशा अपना फ़ायदा देखेगा, पर asiatelecom बिल्कुल ऐसा सोचता नहीं है। मैं आपसे ये कहता हूँ कि अगर आपके पास इंस्टीट्यूट की फ़ीस भरने का पैसा नहीं है और आप कहीं से उधार लेके आ रहे हैं तो आपको समझना होगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, आप प्लीज़ मेरी पूरी बात कीजिए, आप सुनिएगा। अगर आप लोगों के पास इंस्टीट्यूट में कोई भी, आप भले ही आप एक कंप्यूटर साइंस का कोर्स कर रहे हैं, ये सिर्फ mobile repairing की बात नहीं है, कंप्यूटर रिपेयरिंग की बात नहीं है, लैपटॉप रिपेयरिंग की बात नहीं है, it is all over across the country. जितने भी जो कोर्सेस हैं हमारे, जो शॉर्ट टर्म में कोर्स होते हैं जिसमें आप अपना कैरियर बना सकते हैं और उससे आप पैसे कमा सकते हैं, एक स्किल, स्किल कोर्स, ये मोटिवेशन कोर्स की बात नहीं कर रहा जिसमें आपको मोटिवेट करके बिजनेस के एमएलएम वाली टेक्निक नहीं, स्किल लेवल का कोर्स जिसमें आप स्किल सीखते हैं और वही स्किल से आप पैसा कमाते हैं। बट आपको ये समझना है कि कोर्स के दौरान सीखी गई चीज़ें एक Practice नहीं होती है, अनुभव नहीं होता है, अनुभव हमें खुद कर लेना पड़ता है। हाँ, हमें जो चीज़ नहीं आती है उसके लिए सीखने के लिए हमें इंस्टीट्यूट जाना पड़ता है, क्लासेस ज्वाइन करनी पड़ती हैं, टीचर बनाना पड़ता है, गुरु रखना पड़ता है, क्योंकि बहुत सी चीज़ें हैं जिसकी छोटी-छोटी चीज़ों के लिए आप अपनी पूरी ज़िंदगी निकाल देंगे, वो हो सकता है गुरु, गुरु आपको पाँच मिनट में सॉल्व कर दे। तो लाइफ में गुरु का होना बहुत ज़रूरी है। बट हम आ, ये नहीं कह सकते ना कि हमने बच्चे को अभी स्कूल में डाला और जस्ट अभी स्कूल से निकला और कॉलेज में डाल दिया। आ, हम ये नहीं कह सकते ना बच्चे को कि बस बच्चे ने हमारा कॉलेज कंप्लीट किया और सीधे, क्यों बहुत से लोगों को नौकरी नहीं मिलती है और जिनको नौकरी मिलती है वो भी आप देखिए एकदम लोअर ग्रेड में नौकरी मिलती है, कभी भी उनको सीनियरिटी पे नौकरी नहीं मिलती है। अच्छे अच्छे इंजीनियर के जो अच्छे अच्छे इंजीनियर जो कैंपस से सेलेक्ट होते हैं उनको भी बहुत बड़ा पैकेज या पैकेज भी अगर हम दें तो बहुत बड़ी कंपनी एक अपने स्किल पे पैकेज देती है, पर एक लोअर ग्रेड पे देती है, एक जूनियर लेवल पे देती है, क्योंकि वो उनको उतने लेवल के टारगेट नहीं देती है, क्योंकि वो भी जानती है कि वो एक सिर्फ और सिर्फ एक प्रोसेस समझ के आए हैं, करके आए हैं, पर अब प्रैक्टिकली उनको खुद करना है। सो कहने का मतलब ये है कि अगर आप अगर आप एक स्किल लेवल पे काम कर रहे हैं जिसमें आपको इक्विपमेंट की ज़रूरत है, तो मुझे लगता है कि आपको हर तरह के चीज़ों को समझना ज़रूरी है कि अगर मैं कोर्स की फ़ीस दे रहा हूँ तो मेरे टूल की फ़ीस का क्या। अगर आप टूल की फ़ीस नहीं जुटा पाएंगे और सिर्फ कोर्स की फ़ीस लेके आएंगे तो आपकी टूल की टूल का क्या करेंगे, क्योंकि जो टूल आप इंस्टीट्यूट में यूज़ करके एक सीपीयू लगा लेंगे, आप डायग्राम समझ लेंगे, पर घर जाने के बाद क्या करेंगे। और अगर आपने टूल और ये सब खरीदने में लेट किया तो पंद्रह दिन, एक महीना, डेढ़ महीने के बाद या आप आधा प्रोसेस तो दिमाग से आपसे उतर जाएगा, फिर वही वाली बात होगी कि आधा काम हो रहा है, आधा काम नहीं हो रहा है और बहुत सारी चीज़ें याद नहीं हो पा रही हैं। और दोस्तों मैंने हमेशा देखा है स्टूडेंट जो भी नोट्स बनाते हैं, नोट्स भी उनके सही तरीके से नहीं होते हैं, क्योंकि स्टूडेंट अपने ही लिखे नोट्स को नहीं पढ़ पाते हैं। इसलिए यही रीज़न होता है कि 90% लोग इंस्टीट्यूट जाने के बाद नोट्स को पढ़ते नहीं हैं। इस asiatelecom में यही सारे जो बाय डिफ़ॉल्ट जो asiatelecom में यही सारे जो एरर हैं जो बाय डिफ़ॉल्ट स्टूडेंट के साथ आते हैं, उन्हीं को नोटिस किया है। और पिछले डेढ़ साल से हमने कुछ इस तरीके से नोट्स अपने स्टूडेंट को दे रहे हैं जिसमें उनको वो लिखे हुए नोट्स पढ़ने की ज़रूरत ना हो। बट बात यहाँ asiatelecom या बात यहाँ किसी भी इंस्टीट्यूट की नहीं है, बात यहाँ आपके कैरियर की है कि भाई अगर आप रिपेयरिंग की फील्ड में आना चाहते हो ना तो सोच लो आपको समय देना पड़ेगा। अगर आप ये सोच रहे हो कि कोई भी पंद्रह दिन, बीस दिन, पच्चीस दिन, पचास दिन का कोर्स अटेंड करके मैं अगले महीने से दो ढाई लाख कमाने लग जाऊंगा, तो आपकी बहुत बड़ी भूल है, आपकी बहुत बड़ी, आप बहुत ज़्यादा सोच रहे हो और ये बिल्कुल मत करो, नहीं तो बाद में अपने आप को स्कैम फील करोगे। तो बिल्कुल भी ऐसा नहीं होना चाहिए। हम कभी भी अपने स्टूडेंट को ये नहीं कहते हैं, ख़ास तौर पे मैं किसी और की बात नहीं करूँगा, asiatelecom में हम कभी भी स्टूडेंट को नहीं कहते हैं कि यहाँ से जाने के बाद में आप लाखों रुपये कमाओगे। हम तो उनसे तीन महीने उल्टा लेते हैं और लेना भी चाहिए। और हम कहते हैं कि तीन महीने तक आपको किसी कस्टमर के फ़ोन पर हाथ नहीं लगाना है, आपको Practice करनी है और जितना आप अपने समय Practice में लगाएंगे फिर आपको भरोसा हो जाएगा कि हाँ मैं एक कस्टमर का सेट कर सकता हूँ, ताकि मैं एक लोगो वाला सेट आए और अगर मान लो नहीं भी बना तो लोगों पे तो ला दूँ। तो ये आपका भरोसा आप पर आना चाहिए, तो तब तक आपको Practice करनी है। देखिए एक प्रोसेस जानना, एक इंस्टीट्यूट एक आपको तरीके बताता है, प्रोसेस बताता है, आपसे काम करवाता है, परफेक्शन आपको आपकी टेबल पे आएगा, ये बात आप भी जानते हैं, ठीक है।
नंबर टू, आपको कर्जे का पैसा नहीं लेना है। अगर आप अपना कर्जे का पैसा लेके आए हैं, आपके पास में सिर्फ फीस का पैसा है पर टूल का पैसा नहीं है, तो ये फील्ड बिल्कुल भी आपके लिए नहीं है। आप इस फील्ड में बिल्कुल मत आइए और कोई भी इंस्टीट्यूट अगर आपको ई एम आई या कुछ भी आपको ऑफर कर रहा है तो प्लीज़ मत जाइए। asiatelecom तो कभी भी किसी भी कर्जे वाले स्टूडेंट को कभी ज़िंदगी में नहीं पढ़ाएगा, एक बात हमेशा ध्यान रखिएगा। क्योंकि दोस्तों क्या होता है ना, इस फील्ड में आपको ये लगता है कि अभी आप कर्जा ले लेंगे और दो महीने एक महीने सीख के दो दूसरे महीने में कर्जा उठा देंगे, तो बिल्कुल भी ये बिल्कुल गलत है। ये आपकी स्किल पे, आपके आ, काम करने वाले, आपके जो जहां आपकी जगह है, बहुत सारी जगह आपकी चीज़ों पे भी निर्भर करता है। मान लीजिए आप बहुत बड़े स्किल लेकर बैठ गए हैं पर आपकी दुकान पे कोई कस्टमर आ ही नहीं रहा है, क्योंकि आपकी दुकान एक आ, एक डिफरेंट ही साइड जगह है जहाँ पर कस्टमर का इतना आना जाना होता नहीं है या कस्टमर को आपकी दुकान दिखी नहीं। सो कहने का मतलब ये है कि आप अगर अपने घर का पैसा लेके आ रहे हैं पर उधार नहीं, उधार का मतलब उधार वही होता है जिस पे आपको ब्याज ना कटे, तो फिर आप इस फील्ड में ज़रूर आइए। पर अगर आप अपने फादर या अपने किसी चाचा से पैसा लेके आ रहे हैं और जो आपको ब्याज चढ़ा रहा है, तो प्लीज़ मैं बोलता हूँ रिपेयरिंग नहीं, कोई सा भी बिज़नेस या कोई भी पढ़ाई नहीं करना चाहिए। कर्जों के पैसों से की गई पढ़ाई का जो आउटपुट है वो निकलता नहीं है और कहीं ना कहीं आपको वो किसी ना किसी तरीके से चुकाना पड़ेगा और आप फिर वो चुकाने में अपनी पढ़ाई को नहीं कर सकते हैं, तो प्लीज़ ये गलती मत कीजिएगा। तीसरा ये कि अगर आप इस रिपेयरिंग की फील्ड में आना चाहते हैं तो रिपेयरिंग की फील्ड में आपको हंड्रेड परसेंट देना पड़ेगा। पार्ट टाइम ये फील्ड नहीं है कि आप ये सोच रहे हैं कि मैं आधे दिन डॉक्टर बन जाऊं आधे दिन मोबाइल इंजीनियर, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती होगी। नहीं तो आप इसमें ना आधे ना डॉक्टर बन पाएंगे ना मोबाइल इंजीनियर, और आप एक ऐसे पर्सन हो जाएंगे जो एक एक टाइम पे दो दो नाव में आप एक साथ पाँव नहीं रख सकते हैं। आपको दोनों पाँव एक ही नाव में रखना पड़ेगा, नहीं तो आपका पाँव फिसल जाएगा। तो आप मेरी बात समझिएगा ज़रूर। 2024 एक जॉब ओरिएंटेड, मनी ओरिएंटेड और एक वर्क ओरिएंटेड आपके मोबाइल में होने वाला है और ये कभी भी रुकने वाला नहीं है, बट सिर्फ उनके लिए जो स्किल लेके चले। देखिए दोस्तों, आपको समझना ये है कि पैसा उसी बंदे ने कमाया है जो स्किल लेकर बैठा हुआ है, ठीक है। सो आपको स्किल बढ़ानी है अपनी, बस नॉलेज बढ़ाना है, सही दिशा में बढ़ना है और कहाँ काम करना है कहाँ नहीं, यही चीज़ का आपको नॉलेज लेना है। और एक घर में गुरु, एक घर में माँ बाप और एक दुकान में गुरु होने का बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। ये फ़ायदा आपको पता ही है, माँ बाप का तो फ़ायदा आपको पता ही है क्या है, गुरु होने का फ़ायदा भी उठाइए।